कॉंग्रिस नीत राहूल गांधी के नेत्रितों में निकाली जा रही भारत जोड़ यात्रा इस समय असम में है इस बस और पैदल यात्रा में राहूल गांधी स्थाने लोगों से भी मिल रहे हैं ऐसी ही एक मुलाकात का वीडियो सोशल मेडिया पर खूब वायरल हो रहा है जिसमें राहूल गांधी को एक लड़की गुलाब दे रही है पहले लड़की को सुरक्षा घेरे के अंदर जाने नहीं दिया जुआ रहा था काफी मशक्कत के बाद सुरक्षा घेरा तोड़कर लड़की हाथ में गुलाब लिये रहूल गांधी के पास पहुँची और उन्हें गुलाब दिया गुलाब देने के बाद वो बेहत खुश नजर आई और कहा कि वो एक अच्छे इंसान है उन्होंने मेरा गुलाब एक्सेप्ट किया आपको बताते हैं कि रहूल गांधी की भारत जोडो निया यात्वा इस समय असम में है असम में यात्रा के दूसरे जिम राहूल गांधी ब्रह्मपुत्र नजी से नाओ के जरिये श्री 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 और याती सत्र मंदिर के लिए निकले इस दुरान कॉंग्रिस नेता गौरत गुगोई ने राहूल को ब्रह्मपुत्र नजी के महत्तों के बारे में बताया और इसके अलावा राहूल गांधी ने अन्य लोगों से भी बातचीत की There is one very nice line which is the Mahabahu Brahmaputra, Mahamillan and Teetho. So Mahamillan ka Teet. So yeh Brahmaputra के किनारे, सब लोग समोधाये, यहाप एक मिलन है, यहाप एक संगम है और यह उसको आप तीत्सान की तरह से भी आप इसको समझ सकते हैं. So that's the connection we have. Your Teet Minister's corruption. What is the main thrust of his corruption these days? One major issue that everybody is talking about is rampant corruption. Corruption has just increased a lot and at the time of high inflation, high unemployment, this is really bugging the people. The government is trying to soothe the people's tempers by giving some small financial donations or financial schemes. But the fact is that people are seeing that the BJP government here in power, the kind of corruption, a chief minister who is in charge of the PWD department and is just using road projects and flyover projects to just enrich. And a family who is just so blatantly acquiring land, estate, everybody, every nook and corner people, they know that the family, especially the wife, is just acquiring this mass property. राहुल गांधी नाओ के यात्रा कर श्रीश्री और न्याती सत्र के दर्शुन के लिए पहुँचे. वहाँ एक छोटे लड़के ने पारंपरिक डांस किया, जिसने वहाँ मौजूद सभी लोगूं का दिल जीत लिया. तो चलिए, जाते जाते आप भी ये मनमोहक डांस देखिए.